Corona काल में डॉक्टरों की जान से खिलवाड़,
हमें फोर्सफुली लिखने को भी बोला है और हमारा साइन भी लिया गया हुआ है।
24 our resign के लिए बोला है,
अस्पतालों की मनमानी का शिकार हुई नर्स,
बट ये लोग हम लोगों को कोई भी गवर्नमेंट हेल्थ पॉलिसी के अकॉर्डिंग कुछ भी नहीं दे रहे हैं।
कुछ नहीं दे रहे हैं।
यहाँ तक कि हमें तो खाना भी अच्छा नहीं मिल रहा है।
ना सैलरी ना सुविधाएं, मेडिकल स्टाफ का बुरा हाल।
ये लोग हमें हरेसमेंट भी कर रहे हैं कि आपको पेशेंट देखने पड़ेंगे और ऐसे ही देखने पड़ेंगे विदाउट सैलरी इंक्रीमेंट और ना ही कोई पॉलिसी।
ऐसे हमारे बिना कोई पॉलिसी नहीं मिलेगी।
जान बचाने वालों को कौन बचाएगा सरकार?
अब सिर्फ कोविड के लिए 10,000 रुपये बढ़ाए जा रहे हैं, वो भी लिखत में नहीं दिया है अभी तक, जो कि हमें पता नहीं है कि वो देंगे भी या नहीं देंगे, वो बात की बात है। लेकिन एट प्रेजेंट जो हमारी कंडीशन है वो ये है कि हमें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, हरास किया जा रहा है।
कोरोना काल में जब डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ ही आखिरी उम्मीद की तरह नजर आ रहा है, ऐसे में उनके उत्पीड़न की खबरें मन को विचलित कर देती हैं। ऐसी ही खबर Delhi के द्वारका के मेडियोर अस्पताल से सामने आई है। अस्पताल के मेडिकल और टेक्निकल स्टाफ का आरोप है कि उन्हें जान जोखिम में डालकर काम करने के बावजूद कई महीनों से सैलरी तक नहीं मिल रही।
हेलो एवरीवन, हम Medeor Hospital Dwarka के स्टाफ है और 2 मंथ से हम लोग की सैलरी नहीं मिली है। हायर अथॉरिटी आके हमें टॉर्चर कर रही है।
हम 5 साल से यहाँ पे वर्किंग पे हैं और हमें एक ही सैलरी पे काम किया करवाया जा रहा है और 3 दिन से हमें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है कि ये Medeor हॉस्पिटल जो हम शट डाउन कर रहे हैं, रिनोवेट कर रहे हैं, आपको इधर से ट्रांसफ़र उधर करेंगे। जब 5 साल से हम इसी सैलरी पे काम कर रहे हैं, जब से कोई हायर अथॉरिटी ने ये नहीं देखा कि हम 17,000 या 18,000 पे वर्किंग है।
और अब सिर्फ कोविड के लिए 10,000 रुपये बढ़ाए जा रहे हैं, वो भी लिखत में नहीं दिया है अभी तक, जो कि हमें पता नहीं है कि वो देंगे भी या नहीं देंगे, वो बात की बात है। लेकिन एट प्रेजेंट जो हमारी कंडीशन है वो ये है कि हमें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, हरास किया जा रहा है।
स्टाफ का आरोप है कि द्वारका के मेडियोर अस्पताल को बंद करके स्टाफ को जबरन मानेसर ब्रांच में भेजा जा रहा है और नहीं जाने पर नौकरी से निकालने की धमकी दी जा रही है।
किया जा रहा है।
और कोई भी हॉस्पिटल शटडाउन होने से पहले या रिनोवेट होने से पहले 2 महीने पहले नोटिस दिया जाता है कि हम हॉस्पिटल शटडाउन कर रहे हैं या रिनोवेट कर रहे हैं। उस चीज़ का भी हमारे पास कोई नोटिस नहीं है। एकदम से HR head corporate से बंदा आता है और यहाँ पे धमकाना शुरू कर देता है। बहुत ज़्यादा मेंटली प्रेशर हो रहा है हमारे।
यही नहीं, अस्पताल पर जबरन इस्तीफा लिखवाने का भी गंभीर आरोप है।
कि गवर्नमेंट के लिए हम स्टाफ है, उसने हमें हरास किया है और उसके वजह से हमें फोर्सफुली लिखने को भी बोला है और हमारा साइन भी लिया गया हुआ है।
24 our resign के लिए बोला है।
और उसके साथ 2 मंथ की हमारी सैलरी भी उनको देना है, ये भी बोला गया है।
मेंटली हम हरास हो चुके हैं और इस सिचुएशन में आप बताइए क्या किया जाए।
अस्पताल में काम करने वाली नर्सों ने बाकायदा वीडियो बनाकर सरकार से मदद की गुहार लगाई है।
हम लोग मेडिकल हॉस्पिटल से नर्सिंग स्टाफ बोल रहे हैं। हम लोग यहाँ पे 4 साल से काम कर रहे हैं कंटिन्यू, और आपको पता तो होगा ही कि हॉस्पिटल को कोविड सेंटर बना दिया है और हम लोग पेशेंट देखने के लिए भी रेडी हैं, बट ये लोग हम लोगों को कोई भी गवर्नमेंट हेल्थ पॉलिसी के अकॉर्डिंग कुछ भी
उनका आरोप है कि अस्पताल प्रशासन उन्हें बिना सैलरी और इंश्योरेंस के कोरोना मरीजों को अटेंड करने का दबाव डाल रहा है।
कुछ नहीं दे रहे हैं।
नहीं दे रहे हैं।
यहाँ तक कि हमें तो खाना भी अच्छा नहीं मिल रहा है, इसलिए हमने कल HR में रिजाइन का मेल कर दिया था और रिटर्न में भी दे रहे हैं।
इसलिए हमने कल
तेजेंद्र कौर मैडम हमारा रिजाइन एक्सेप्ट नहीं कर रही है, वो बोल रही है हम आप
तुम लोगों को जो करना है, तुम लोगों को जाना है तो जाओ, हम अब्सकॉन्ड में डाल देंगे, हम रिजाइन एक्सेप्ट नहीं करेंगे तुम्हारा।
और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कैंसिल कर देंगे।
और हाँ,
ये लोग हमें हरेसमेंट भी कर रहे हैं कि आपको पेशेंट देखने पड़ेंगे और
ऐसे
ऐसे हमारे
ऐसे ही देखने पड़ेंगे विदाउट सैलरी इंक्रीमेंट और ना ही
बिना
कोई पॉलिसी नहीं मिलेगी
कोई पॉलिसी।
और सर हमारे पिछले महीने से सैलरी भी नहीं आई है अब तक।
प्लीज सर कुछ कीजिए, हम लोग आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं।
हाँ प्लीज हमारा।
कर रहे हैं।
अस्पताल का नर्सिंग और मेडिकल स्टाफ सोशल मीडिया के जरिए लगातार सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ट्विटर पर सचिन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री Harshavarshan और Delhi के सीएम Arvind Kejriwal को टैग करते हुए लिखते हैं, मैं साल 2015 से द्वारका के मेडियोर अस्पताल में बतौर टेक्नीशियन काम कर रहा हूं। मैं उत्पीड़ित महसूस कर रहा हूं क्योंकि कोरोना काल में भी सैलरी नहीं दी जा रही, उल्टे अस्पताल को बंद करने की बात कही जा रही है। कृपया हमारी मदद करें। इसी तरह सूरज सिंह ने ट्विटर पर उत्पीड़न और सैलरी ना देने का दर्द बयां किया है। ऐसे में सवाल उठता है कि लोगों की जान बचाने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और मेडिकल स्टाफ को प्राइवेट अस्पतालों की गुंडागर्दी से कौन बचाएगा? क्या सरकार हमारे फ्रंटलाइन कोरोना वॉरियर्स के दर्द को सुनेगी? Bureau report, the Shudra. साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता को आगे बढ़ाएं। मासिक मेंबरशिप लेकर the Shudra की आर्थिक मदद करें। बहुजन समाज से जुड़ी हर खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें The Shudra और बेल आइकन दबाना ना भूलें।